This is the Realme Book Slim, Realme का first ever laptop जो Realme ने इंडिया में लाँच किया है Realme Book Slim में आपको मिलती है 14 इंचिस के 2K IPS दिस्प्ले 400 nits की है पीक, brightness और साथ में आपको 100% sRGB color gamut देखने को मिलता है 1500 is to 1 contrast ratio है और गैस इस laptop को जितना मैंने यूज किया है मैंने अपनी balcony में बैटके भी इसको यूज किया है काफी जादा बढ़िया आपको bright display देखने को मिलती है unlike a lot of other laptops जो मैंने अभी recent टाइम में टेस्ट किया है इस laptop के viewing angle मेरको काफी अच्छे लगे और अगर आप इनो movies देखना चाहते है उस laptop पे तो दो तिन लोग भी बैटके easily real me book slim पे ऐसा कर पाएंगे बहुत ही crisp यहाँ पे आपको text देखने को मिलते है और display की बात करें real me book slim के display से मैं thoroughly impressed हूँ Intel Core i3 processor है इस laptop में साथ में 8GB DDR4 RAM है और 512GB आपको मिलती है SSD storage और performance की बात करेंगे तो real me book slim को जितना मैंने test किया है performance मेरको इसकी अच्छी खासी लगी इस पर मैंने editing वगरा भी करके देख लियो और मेरको को इस टटर्स वगरा इस laptop में देखने को नहीं मिले और overall आपको एक decent packaging देखने को मिल जाती है when it comes to real me book slim and its performance Windows 10 आपको home देखने को मिलता है फिलहाल के लिए बाट यह अप्ग्रेड़ेबल होगी Windows 11 पे और जब भी Windows 11 अन्वेल होगा मतलब इसका जो stable rollout आएगा आपको real me book slim में भी Windows 11 देखने को मिल जाएगी अगर आप zoom call वगरा करना चाहते हो या फॉर एनी रीजन अगर आप यूज करना चाहते हो इस लैप्टॉप के कैमरा को तो यहां पर आपको देखने को मिलता है एक 720p webcam integrated आपको webcam मिलता है आपको अलग से एक webcam खरीदना नहीं पड़ेगा keyboard किसी भी laptop का एक काफी important element हो जाता है और अगें fairly clicky यह keyboard मिरको लगा अगर आप typing ज्यादा करते हैं तो आपको realme book slim में कोई भी problem नहीं आने वाली ऐस सच और इसके लबाए इस laptop का trackpad भी fairly large लगा और काफी ज्यादा responsive यह trackpad है decent amount of ports भी आपको realme book slim में देखने को मिल जाती है और connectivity की वैसे बात करें तो यहां पर आपको decent connectivity options भी देखने को मिल जाती है Wi-Fi 6 support है साथ में आपको देखने को मिलती है Bluetooth 5.2 support और USB Type-C of course आपको यहां पर charging port भी देखने को मिल जाता है realme book slim का power button double करता है as a fingerprint scanner और यह चीज़ काफी ज्यादा अच्छी लगी मुझे अगरे इस हम notice नहीं करते हैं बट दिन में जितनी बार आप अपने laptop को on करते हो न मतलब password पिन डालने में बहुत time-based होता है तो यहां पर एक time saving आपको option मिल रहा है और इसका fingerprint scanner काफी जादा fast और precise है यह चीज़ भी realme book slim की काफी मुझे अच्छी लगी इस realme book slim नाम तो realme ने slim रख दिया बट क्या ही लैपटॉप actual में slim है की नहीं indeed realme book slim आपको एक काफी slim form factor में देखने को मिल जाता है और weight balancing भी मेरे को लग रहा है कि यह इस laptop की काफी अच्छी है एक हाथ से अगर आप इसके lid को खोलना चाहते हो वो भी आप easily कर पाओगे और काफी आपको यहां पर एक compact experience देखने को मिल जाता है मेरा daily driver mac मैं इसको कहीं पे लेके जाता हूं तो यार मेरे को कहीं मेरी feel भी नहीं होता कि मेरे back में Mac को में डाल रखा है almost similar experience मेरे को realme book slim में भी देखने को मिला so when it comes to you know portability realme book slim आपके लिए एक ideal choice हो सकता है audio quality मेरे को realme book slim की इतनी जादा बढ़िया नहीं लगी मतलब it's kind of above average but I have seen better laptops in this price range जिन में हमें अच्छी और भी जदा अच्छी audio quality देखने को मिल जाती है harmon speakers है यहां पे दो और साथ में आपको stereo speaker experience देखने को मिलता है अगर मात करने loudness की तो realme book slim छोटे rooms के लिए तो ठीक है अगर आप इसको अपने bedroom में यूज कर रहे हो और अगर आप सोच रहे हो किया मैं मतलब वह ultimate music experience को experience करने वाला हूँ वह आपको realme book slim में sadly enough देखने को नहीं मिलने वाला बैटरी मेर को इस laptop की काफी अची लेगी यहां पर आपको अच्छा खासा बैटरी experience देखने को मिल जाएगा 11 अर्स तक आपको local video playback realme claim कर रहा है कि मिल जाएगा और आपको similar results देखने को मिल जाते हैं realme book slim में साथ में 65W के आपको PT fast charging देखने को मिलती है जो कि इस laptop को आदे घंटे में 30 minutes में 50% चार्ज कर देती यह चीज में को इसकी अच्छी लगी और साथ में 30W की dart charging को भी realme book slim support करती है तो guys overall realme book slim को जतना मैंने use किया है I have kind of liked it it's a very good laptop और considering the fact that realme का यह laptop segment में पहला product है में आपको आपको आज की वीडियो हर बार किता पसंद आई होगी वीडियो पसंद रगे इस वीडियो के लाइक का ना मत बुलेगा मिलते हैं फिर से एक और नई वीडियो में till then खुछ रहिये आपात रहिये फिलते भूलते रहिये साथ awesome रहिये God bless you all a peace जाहिए